नमस्कार, मैं Renu मिश्रा अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। बहुत जल्दी Makarsankrati यानी कि खिचड़ी आने वाला है और इस दिन हम गुड़ और तिल का एक ना एक कोई सा भी आइटम ज़रूर बनाते हैं। आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ तिल और गुड़ की लड्डू बनाने की परफेक्ट विधि, जिससे कि आपका लड्डू कभी नहीं बिगड़ेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखना और मुझे कमेंट में बताना कि आपके लड्डू कैसे बने हैं। तो आइए फटाफट शुरू करते हैं तिल और गुड़ का लड्डू बनाना। इस लड्डू को बनाने के लिए मैंने एक कटोरी भर के सफ़ेद तिल और थ्री फोर्थ कटोरी ये गुड़ लिया है। अब हम कढ़ाई को गैस पर रखेंगे, हल्का सा गर्म करेंगे, उसमें ये जो एक कटोरी तिल है उसको डाल के भून लेंगे। लगभग चार मिनट इसको हम मीडियम फ्लेम पर यानी कि मध्यम आंच पर इसको भूनेंगे। हल्का सा इसका बस कलर चेंज हो जाए, ये हल्का सा फूलने लगे तब तक ही इसको भूनना है और लगातार चलाते रहना है। ज़रा सा भी ये जल गया ना तो तिल तो कड़वा लगने लगता है, इसका स्वाद फिर बढ़िया नहीं लगता है खाने में। तो इसे लगातार चलाते हुए हम तीन से चार मिनट तक भून लेंगे या फिर जब इसका हल्का सा कलर चेंज होने लगे तब तक। ये देखिए, ये तिल को मैंने भून लिया है। अब हम उसी कढ़ाई में एक चम्मच घी डालेंगे। ये देखिए काफ़ी जम गया है, ठंडी का मौसम है तो ये मैं लगभग एक चम्मच घी इसमें कढ़ाई में डाल रही हूँ। उसके बाद जब घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम गुड़ डाल देंगे। बस गुड़ का अंदाज़ा यही रहता है कि जैसे कि हमने तिल एक कटोरी भर के लिया है तो आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा और एक कटोरी से थोड़ा कम ये गुड़ लेंगे। गुड़ की मात्रा आप थोड़ा बहुत बढ़ा घटा सकते हैं अपने हिसाब से, जैसा कि आपको मीठा खाना पसंद हो। अब इस गुड़ को हम लगातार चलाते हुए इसको गल गला लेंगे, मतलब कि पिघला लेंगे। ये गुड़ को पिघलाने से पहले इसको देखिए मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है ताकि ये जल्दी से पिघल जाए। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो पहले मैं एक छोटा चम्मच पानी डाल रही हूँ, जिससे कि हम खाना खाते हैं ना उस वाले चम्मच से इसमें एक चम्मच पानी डालेंगे पहले, फिर थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे। उसके बाद उसी चम्मच से एक चम्मच पानी और डालेंगे। बहुत ज़्यादा इसमें पानी नहीं डालना है, बस ये थोड़ा सा जो जिससे हम खाना खाते हैं चम्मच, उसी से दो चम्मच पानी मैं डाल रही हूँ इसमें। बस ये समझ लीजिए कि हमारा जो लड्डू है ना वो पूरी तरह से इस गुड़ पे डिपेंड है। अगर ये परफेक्ट गुड़ पका तो हमारा लड्डू बढ़िया बनेगा, अगर ज़रा सा भी कच्चा रह गया या फिर ज़्यादा पक गया तो फिर लड्डू हमारा बिगड़ जाएगा। तो इसलिए ध्यान से हमें ये जो गुड़ है इसको गलाना है, इसको पकाना है। ये बिल्कुल भी फास्ट फॉरवर्ड करके मैं नहीं दिखा रही हूँ, बस जैसे मैं ये जितनी देर मुझे लगेगा ये गुड़ को पिघलाने में उसी हिसाब से आप भी अपना जब लड्डू बनाएं तो इसी तरह से इस गुड़ को पिघलाएं। ये देखिए आराम आराम से ये जब तक कि सभी गुड़ गल नहीं जाते हैं तब तक इसको हम चलाते हुए इसी तरह पकाएंगे। बिल्कुल वैसे का वैसे ही मैं आपको दिखा रही हूँ, ताकि आपको जो टाइम है उसका मतलब पता रहे कि हाँ इतना टाइम लगता है इस गुड़ का जो पाक है इसको बनाने में। और जब भी हम इस लड्डू को बनाएं गुड़ पिघलाने के लिए हमें हेवी बेस वाला यानी कि जो मोटे तले वाला कढ़ाई उसी को लेना है, क्योंकि जो पतली कढ़ाई रहेगी ना तो गुड़ उसमें चिपक जाएगा। अब ये देखिए ये गुड़ गल गया है, पिघल गया है बिल्कुल से, और इसमें ये देखिए उबाल भी आने लगा है। अब हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से कटोरी में मैंने पानी लिया और उसमें ये गुड़ को थोड़ा सा डालेंगे। अब जब इस गुड़ को पानी में डालने के बाद थोड़ा सा हाथ से इसको लड्डू बना के देखेंगे, अगर ये बन जा रहा है बिल्कुल, ये देखिए इस तरह से, तो समझिए ये बिल्कुल तैयार है लड्डू बनाने के लिए। इसको थोड़ा सा मैं आपको देखिए गैस पे ये, ये नीचे गिरा के दिखाती हूँ, खन्न से आवाज़ आनी चाहिए। अगर ये आवाज़ आ गई ना तो समझिए कि ये बिल्कुल परफेक्ट बन गया है पाक हमारा। अब हम गुड़ बना सकते हैं। अब इस गुड़ में हम डालेंगे तिल। तिल को डाल के तुरंत ही गैस को बंद कर लेना है और बंद करने के बाद हम इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए गैस को मैंने ऑफ कर लिया है, उसके बाद इसको मिक्स कर रही हूँ। और ये बहुत जल्दी जल्दी करना है क्योंकि अगर ये ठंडा हो गया ना तो फिर लड्डू बनने में थोड़ी प्रॉब्लम होने लगती है, तो इसलिए इसको फटाफट मिक्स करके और लड्डू बना लेना है हमें। ये देखिए अगर हम ये मोटे तले वाला कढ़ाई लेंगे ना तो जल्दी ठंडा भी नहीं होगा और तो थोड़ा लड्डू बनाने में भी आसानी रहेगी। ये अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसका लड्डू बनाना हमें जल्दी से शुरू करना पड़ेगा। तो पहले हम एक कटोरी में पानी ले लेंगे, ठंडा पानी रख लेंगे ताकि लड्डू बनाते समय हम उसको अपने हाथों पे लगा सकें, उसके बाद लड्डू बनाएं, क्योंकि ये काफ़ी गर्म रहता है, तो इसलिए थोड़ा सावधानी से ही लड्डू बनाएंगे हम। ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो चुका है। अब देखिए थोड़ा सा गर्म है तो हाथ थोड़ा सा जल रहा है, लेकिन फटाफट लड्डू बनाएंगे। अगर ठंडा हो गया तो प्रॉब्लम होने लगेगी, लेकिन अगर ठंडा हो जाता है तो आप क्या करें ना कि गैस पे दोबारा से इस कढ़ाई को रख के और इसको, ये जो तिल और गुड़ है इसको हल्का सा गर्म कर लें और फिर लड्डू बनाएं। लेकिन यही है कि दोबारा जब हम गर्म करते हैं तो वो थोड़ा सा लड्डू जो है ना वो कड़क हो जाता है।
अगर आपके घर में दो लोग हैं तो दो लोग मिल के लड्डू बनाएं तो जल्दी बन जाएगा, आसानी से लड्डू बन जाएगा। ये देखिए कितने आराम से ये लड्डू बन जा रहा है। ये देखिए आराम से ये लड्डू भी बन जा रहा है और बहुत ही क्रिस्पी बनता है, बहुत स्वादिष्ट लगता है, सबको बहुत पसंद आएगा और फ़ायदा तो ये करता ही है। बस बनाते समय गुड़ का पाक का जो है उसको सावधानी से बनाना है हमें। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप सबके साथ और भी अच्छी अच्छी नई नई रेसिपी शेयर कर सकूं। ये देखिए कितना बढ़िया, कितना परफेक्ट लड्डू बना है। आप ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे बताएं कि आपका लड्डू कैसा बना है। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.